बड़ी होती है। और बात करते हैं अब education system की। होता क्या है यार कि अलग अलग सेक्टर है, प्राइवेट सेक्टर में बात करें फिर भी टीचर्स के ऊपर एक प्रेशर होता है यार इंस्टीट्यूट्स की तरफ से कि नहीं आपको एक अच्छा रिजल्ट लाना है। प्राइवेट स्कूल्स में अगर मैं अपने स्कूल में देखूं तो कुछ टीचर्स ऐसे भी होते थे, मुझे अभी याद है कंप्यूटर साइंस में एक हमारे मुकेश सर थे, हमारे मैथ्स के अंदर एक टीजो सर थे जो कि अभी नहीं है। भाई वो जब पढ़ाते थे तो यूं लगता था कि मज़ा आ गया, चीज़ समझ में आ रही है आपको। एक एनर्जी होती थी, इतनी एनर्जी देनी क्लास के बच्चों के पचास बच्चों में एनर्जी नहीं है, लगता नहीं था कि एक चालीस पचास साल का सर आपको पढ़ा रहा है, फील आ रही है। वहीं पे कुछ ऐसे टीचर भी आपको मिलते हैं लाइफ में कि यार जिन्हें देख के यूं लगता है कि क्यों भाई, क्यों क्यों, मतलब क्यों क्यों वो, क्योंकि वो बोर हो चुके हैं सेम जी, उनका इंटरेस्ट ही नहीं था, वो बस पढ़ा रहे हैं, शायद ऐसी ले ली सरकारी जॉब क्योंकि सीटेट का एग्जाम दिया था और टीचर बन गए और बस कुछ कुछ हो गया। भाई हमें चीज़ समझनी, बच्चों को अगर हम रेट करते हैं कि यार इसके इतने परसेंट आए, इसके सेवेंटी आए, इसके एट्टी आए, इसके नाइन्टी आए, हमें टीचर्स को भी रेट करना चाहिए। प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स ऑलरेडी रेटिंग लगाते हैं, शायद गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स में भी हमें रेटिंग लगानी चाहिए कि यार ये टीचर बहुत अच्छे हैं, बच्चे रेटिंग लगाएं कि यार इन टीचर से पढ़ के मजा आया, ये टीचर इतने नहीं, इनको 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 कम नंबर दो, ये वाले टीचर चलो ठीक है। और वो जो टीचर कॉरिडोर में से जा रहे हैं वो एकदम थर्ड क्लास टीचर है, बिल्कुल ध्यान नहीं देते। टीचरों के ऊपर भी एक प्रेशर होना चाहिए कि यार हमें एक अच्छा रिजल्ट निकलवा के आना है, हमें बच्चों को अच्छे से एंटरटेन करना है। बच्चों की जैसे रेटिंग होती है, टीचरों की भी रेटिंग हो। अगर बच्चों का रिजल्ट भाई बाहर आप लगाते हो तो टीचरों का भी रिजल्ट निकालना चाहिए कि भाई क्या परफॉर्मेंस रही। जो सबसे अच्छे टीचर हो दो तीन, उन्हें ट्रॉफी मिलनी चाहिए एंड में। टीचर भी भागे अपना दबा के कि पूरी साल मेहनत करे यार, हमें भी टीचरों की बच्चों की नज़रों में एक अच्छा लेके आना है, तब तो समझ में भी आता है। ये कुछ चेंजेस है जो हम डेफिनेटली।